नमस्कार फ्रेंड स्वागत आप सभी का सॉले से मिद्रेसर यूट्यूब चैनल में फ्रेंड्स इस वीडियो में प्रपोजिशन से डिलेटेट एक प्रट्टिस एट लिया है इस प्रट्टिस एट में 30 कुशन कवर करेंगे आप लोगों को जरूर बताना है कि आप लोगों प्रेंडस में जिससे कि उनकी हैल्प हो सकے और आप लोग जो है वीडियो को लाइक एड़ शेर जाता है तो इस बाज़ेसे जो है आप लोग वीडियो को like and share जरूपिया करें तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं अगर चैनल पे पहले आप विजिट कें चैनल को subscribe करें बैल आकिन को press करें चलिए सुरू करते हैं सबसे पहला जो question है question number बन जो है cloth is sold blank the meter तो आप लोग सूच लिजे इसका right option क्या होगा तो इसका right option जो हो जाएगा option d हो जाएगा cloth is sold the meter मतलब by the meter by the meter का मतलब क्या होता है के हिसाब से जो कपड़ा है वो मीटर के हिसाब से बेचा जाता है इस sentence का मतलब हो जाएगा कपड़ा मीटर के हिसाब से बेचा जाता है तो यह आप याद रखें तो इसके बाद जो है sold by the meter इसका correct हो जाएगा आप लोग एक समझ लिए बात जो यह लिखा है यह दो spelling हम लिख रहे हैं तो यह दो spelling आप लोग याद रखें C-L-O-T-H-S और C-L-O-T-H-E-S तो दोनों में आपको जो है मतलब क्या पता होना चाहिए तो इसका मतलब होता है C-L-O-T-H-S इसका मतलब होता है जो थान बाला कपड़ा होता है जिसको हम लोग लेते हैं दुकान से फिर उसको जो है टेलर के द्वारा सिलवाय जाता है उस कपड़े को कहते है, थान वाला जो कपड़ा होता है, थान का कपड़ा, थान का कपड़ा जो होता है, यह होता है, cloths, मतलब C-L-O-T-H-S, जो की, जो हम लोग दुकान से खरीते हैं, फिर उसके बाद tailor के पास देते हैं, फिर अपना नापाप, जो भी अपना size के अनुसार बनवाते हैं, तो जो कपड़ा होता है, उसको कहते है, cloths, और यह spelling जो है, C-L-O-T-H-E-S, इसका मतलब होता है, जो ready-made, ready-made जो कपड़े होते हैं, जो ready-made होते हैं, उन कपड़ों को कहते हैं, cloths, C-L-O-T-H-E-S, जो ready-made होते हैं, ready-made जो कपड़े होते हैं, उनको कहते है cloths और जबकि ये cloths जो होता है ये थन बाला कपड़ा होता है मतलब बिना सिला हुआ कपड़ा तो ये आप याद रखें दोनों cloths का जो है ये जो cloth है ये दो पिरकार का होता है एक ये और दूसरा ये तो दोनों का spelling आप लोग देख लिजिए और दोनों का मतलब भी मैंने तो आप लोग सोच लिजिए इसका right option क्या होगा तो इसका right option जो हो जाएगा option A हो जाएगा rejoice के बाद हमेशा जो proposition आता है rejoice के बाद ये हमेशा at proposition आता है तो यहाँ पे जो है at correct हो जाएगा we rejoiced at him being promoted मतलब उनकी जो पदोनती है मतलब जो उनकी promotion है उस पर हमें खुशी है इसका मतलब हो जाएगा ये fix proposition है तो ये आप याद रखें अगला जो कुशन है कुशनमा third जो है it is natural in every man to wish blank distinction तो ये आप याद रखें जो wish है wish के बाद fix proposition जो है ये for होता है तो ये fix proposition आप या बाद जो है हमें इसा 4 होता है proposition जो wish का मतलब क्या होता है कामना करना या इच्छा करना तो इसका जो मतलब हो जाएगा हर आदमी में भीदभाव की इच्छा स्वबाबिक है इस sentence का मतलब हो जाएगा अगला जो question है question मा जो 4 है the truth marched blank the town as a confidence willing measure तो इसमें आप लोग सोच लिज हो जाएगा यहां पर मतलब जो है सहर के बीचों बीच इस sentence में जो मतलब हो जाएगा सेना ने विसवास बहाली के उपाईयों के रूप में सहर के बीचों बीच में मार्च किया तो यहां पर जो है थो का मतलब जो हो जाएगा यह के बीचों बीच मतलब जो सहर के बीचों बीच तो यहां पर जो है Marched through the town यहां पर जो है इसका C option correct हो जाएगा सेना ने विश्वास बाहली के उपाईयों के रूप में शहर के बीचों बीच जो है March किया इस sentence का मतलब हो जाएगा अगला जो question है question number 5 जो है he will come blank long तो यहां पर जो है इसका right option जो हो जाएगा आप लोग सोच लीजिए तो यहां पर जो है इसका D option correct हो जाएगा यहां पर जो है before long होता है हमेशा before long होता है before long का मतलब जो होता है यह होता है soon मतलब जल्दी तो वह जल्दी ही वह जल्दी आ जाएगा इस sentence का मतलब हो जाएगा अगला जो question है question number 6 जो है friends आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को like and डे से जरुकिया करें अगला जो question है question मा 6 He easily exceeded blank the pressure तो यहाँ पर जो है exceeded के बाद हमेशा proposition है 2 आता है यह fixed proposition है तो यह आप याद रखें Exceed के बाद हमेशा जो है 2 proposition आता है यह fixed proposition है इस sentence का मतलभ हो जाएगा वह आसानी से दवाव में आ गए इस sentence का मतलभ हो जाएगा वह आसानी से दवाव में आ गए इस sentence का मतलभ हो जाएगा तो exceed के बाद हमेशा fixed proposition 2 आता है अगला जो question है question मा 7 जो है I am really apprehensive blank his future तो apprehensive के बाद fixed proposition जो है यह off होता है तो इसका जो है a option correct हो जाएगा apprehensive के बाद fixed proposition off आता है इसको आप याद रखें में बास्तव में उसके भविश्य को लेकर जो है आशंकित हो इस sentence का मतलभ हो जाएगा यह fixed proposition है तो इनको आप याद रखें अगला जो question है question मा 8 है She is more careful blank the two girls तो इसका right option जो हो जाएगा यह क्या हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए तो इसका right option जो हो जाएगा careful के बाद जो है हमेशा off आता है तो इसका जो है be option correct हो जाएगा यहाँ पे जो है careful के बाद हमेशा off आता है और यह आप याद रखें sentence का जो मतलभ हो जाएगा वह दोनों लड़कियों से ज़्यादा साबधान रहती है इस sentence का मतलभ हो जाएगा अगला जो question है question number 9 जो है I differ blank you on this questions तो यह चीज़ आप याद रखें जो differ है differ के बाद दो proposition आते हैं तो दोनों proposition आप याद रखें जब differ के बाद जो है bit proposition आएगा तो differ के बाद आगे जो है कोई person होगा जैसे यहाँ पे you दिया है तो आगे कोई person है तो differ के बाद जो यहाँ पे bit इसका correct हो जाएगा अगर आगे कोई thing हो मतलब कोई जगे हो या किसी बस्तू से हो तो यहाँ पे हमेशा from आता है यह दो proposition आप याद रखें जब आगे कोई person है जैसे इसमें you दिया है इसमें you दिया है तो यह person है तो differ के बाद proposition जो है बिद आएगा अगर यही आगे कोई जो है कोई thing होता मतलब कोई जगे होती या कोई बस्तू होती तो यहाँ पे जो है आमेशा from आएगा differ के बाद यह दोनों पर proposition आप याद रखें अगले जो कुशन है कुशनमा 10 he liable blank his vibes death तो यहाँ पे जो है इसका right option जो हो जाएगा आप लोग पहले सोच लीजिए तो इसका right option जो हो जाएगा option D हो जाएगा तो यहाँ पे जो है liable for इसका correct हो जाएगा he liable for his vibes death मतलब इस sentence का जो हो जाएगा वह अपनी पतनी की मौत के लिए जुम्मिदार है इस sentence का मतलब हो जाएगा अगले जो कुशन है कुशनमा 11 he has great influence blank his जो है disciples तो disciples क्या मतलब होता है तो disciples का मतलब होता है जो सिस्से होते हैं जो अपने अपने गुरुओं के सिस्से होते हैं जो चेले होते हैं उनको कहते हैं disciples तो यहाँ पर जो इसका correct हो जाएगा यह over हो जाएगा यहाँ पर जो है over इसका correct हो जाएगा influence over इसका correct हो जाएगा इसका क्या मतलब होता है जो उनका अपने सिस्यों पर बहुत पिरभाव है इस sentence का मतलब हो जाएगा तो ये चीज़ आप याद रखें यहाँ पे जो है option में अगर bid होता अगर option में bid होता तो आप इसको भी सही कर सकते हैं लेकिन आपको option में दोनों कभी साथ साथ नहीं मिलेंगे अगर आपको over मिला है तो bid नहीं मिलेगा अगर bid मिला है तो over नहीं मिलेगा आप दोनों में से कोई भी सही कर सकते हैं तो दोनों यहाँ पे सही हो जाएंगे यहाँ पे option में bid नहीं दिया है मैंने आपको बता दिया है अगर आपके exam में समझ रहें आप, accents मतलब किसी की कोई चाल, तो उसके लिए अगर कोई influence कर रहा है, तो यहाँ पे जो है on proposition आएगा, यहाँ पे जो है influence की बाद on proposition कब आएगा, जब आगे जो है accents होंगे, accents के लिए जो है on proposition आएगा, जबकि आगे कोई person है, जैसे यहाँ पे जो है उसके चेले हैं, मतलब सिस्से हैं, तो यहाँ पे जो है over या bid दोनों इसके correct हो जाएंगे, दोनों में से आप कोई X लगा सकते हैं, जो आपके option में मिले, तो दोनों कभी आपको साथ नहीं मिलेंगे, तो यहाँ आप याद रखें, तो यहाँ पे sentence का मतलब जो हो जाएगा, उनका आपने सिस्सियों पर बहुत पिरवाव है, इस sentence का मतलब हो जाएगा, अगला जो question है, question number 12, he is laboring blank a misapprehension, तो misapprehension मतलब होता है गलत फैमी, तो यहाँ पे जो है इसका correct हो जाएगा, यह हो जाएगा under, यहाँ पे जो है इसका under correct हो जाएगा, option जो इसका, जो है, यह be option correct हो जाएगा, वह किसी गलत फैमी में काम कर रहा है जब किसी गलत फैमी में काम करना, तो इसके लिए हमेशा जो है labor के बाद proposition जो आता है under आता है ये चीज़ आपको याद रखनी है किसी मतलब जो है public के मतलब भलाई के लिए काम करना जो है public के भलाई के लिए काम करना तो labor के बाद जो proposition आता है ये क्या आता है तो labor के बाद जो proposition आता है ये for आता है मतलब जो है जनता की बहलाई के लिए काम करना तो labor के बाद जो proposition आता है ये for आता है अगर कोई छोटा या कोई भी काम कर देना तो labor के बाद जो proposition आता है ये आता है क्या ये आता है at कोई भी काम कर देना ऐसे ही चोटा या बड़ा ऐसे ही कोई काम कर देना तो यहां पर जो है लेवर के बाद एट प्रपोजिशन आता है जनता की भलाई के लिए काम करना तो लेवर के बाद फॉर प्रपोजिशन आता है अगर लेवर के बाद अगर labor के बाद जो proposition आए, in आए, तो ये क्या होता है, जब in आएगा, तो किसी अच्छे कारड के लिए काम करना, मतलब किसी कोई अच्छे कारड के लिए काम करना, तो उसके लिए जो है labor के बाद in proposition आता है, अगर कोई छोटा काम कर देना, तो उसके लिए labor के बाद at आता है कोई public मतलब पूरी जनता के लिए भलाई के लिए काम करना तो labor के बाद for आता है और किसी गलत family में काम करना या किसी management के under में काम करना तो यहाँ पे जो है labor के बाद under proposition आता है तो यह आपको याद रखना है तो इस sentence का जो मतलब हो जाएगा वह किसी गलत फेमी में काम कर रहा है इस sentence का मतलब हो जाएगा अगला जो कुछन है कुछनमा 13 इस फ्रेंड्स डिसग्रीड ब्लेंक हिम ओन डेट पॉइंट तो इसमें आपको याद रखना है डिसग्री के बाद जो प्रपोजिशन आता है ये बिद का वाता है जब बिद प्रपोजिशन आएगा तो आगे कोई पर्सन होगा जैसे इसमें हिम दिया है जब आगे कोई पर्सन होगा तो आपको हमेशा जो है बिद प्रपोजिशन लगाना है और जब आगे कोई मेटर होगा जब आगे कोई matter होगा तो आपको proposition जो है on लगाना है तो ये दो proposition आपको याद रखनी है disagree के बाद अगर आगे कोई person दिया है तो आपको जो है bid लगाना है अगर आगे कोई matter दिया है तो आपको on लगाना है तो यहाँ पर जो है इसका correct answer जो हो जाएगा option A correct हो जाएगा उसके दोस्त जो है उस point पर उससे असहेमत थे इस sentence का मतलब हो जाएगा जब आगे कोई person होगा तो बेद लगाना है जब आगे कोई matter होगा तो जो है own proposition आपको लगानी है disagree के बाद अगला जो question नहोंад 14 जो है he exceeded blank my request तो मैंने आपको बताया exit के बाद जो proposition आता है यह two आता है हमेशा यह fix proposition है तो इसको आप याद रखें अगला जो question नहोंад 50 जो है he yielded blank superior force तो yielded के बाद जो Proposition आता है, ये 2 Proposition आता है, तो ये Fixed Proposition है, इसको आप याद रखाएं, yielded के बाद ग्लक्स तो इसका जो है A option correct हो जाएगा अगला जो question है question 16 floor is covered blank carpet तो cover के बाद जो proposition आता है covered के बाद या cover के बाद या आता है तो इसका जो है यहाँ पर D option correct हो जाएगा तो यहाँ पर sentence का मतलब जो हो जाएगा जो first है यह कालीन से ढखा हुआ है इस sentence का मतलब हो जाएगा covered with carpet तो इसका जो है D option correct हो जाएगा अगला जो question है question number 17 what does it mean if you dream blank mountain question mark तो यहाँ पर जो है dream about mountain हो जाएगा के बारे में तो यहाँ पर जो है about इसका correct हो जाएगा option जो है इसका D correct हो जाएगा यदि आप पहाडों के बारे में सपने देखते हैं तो इसका जो है क्या मतलब है sentence का जाएगा तो यहाँ पर जो है if you dream about mountain मतलब के बारे में, मतलब पहाड़ों के बारे में, तो यहाँ पे जो है about जो है, इसके मतलब sentence के मतलब के अनुसार जो है, यहाँ पे d option इसका correct हो जाएगा, अगला जो question है, question 18, he was married blank his sister, तो यहाँ पे जो है married के बाद जो proposition प्रपोजिशन आता है, यह हमेशा to आता है, तो इसका fix proposition to होता है, हमेशा, marriage के बाद, married के बाद, हमेशा proposition जो है married के बाद, to आता है, तो इसको आप याद रखें, अगला जो question है, question 19 है, I am afraid blank, आगोश्ट, तो यहाँ पे जो है, afraid के बाद, जो हमेशा off आता है, यह fix proposition है, तो इसको आप याद रखें, afraid के बाद, जो है, off आता है, आगोश्ट, तो यहाँ पे जो है इसका, a option correct हो जाएगा, इसमें जो हो जाएगा, मुझे भूच से डर लगता है, इस sentence का मतलब हो जाएगा, अगला जो question है, question में 20 है, I will abide blank your instruction, तो abide के बाद जो proposition आपको लगाना है, यह क्या आता है, तो इसका right option जो हो जाएगा, यह हो जाएगा option, इसका जो है, by इसका correct हो जाएगा, abide के बाद जो है, by proposition होता है, कब, जब इसका मतलब हो, पालन करना, या किसी के अनुसार कारे करना, तो यहाँ पे जो है sentence का जो मतलब हो जाएगा, मैं आपके निर्देश का जो है, पालन करूँ गा, तो यहाँ पे जो है, abide के बाद जो है, by proposition, यह fix proposition है, तो यहाँ आप याद रखें, तो यहाँ पे जो है, abide के बाद, by इसका correct हो जाएगा, किसी के, जो है, निर्देश के अनुसार काम करना, या पालन करना, तो इसका जो है, जो है, c option correct हो जाएगा, अगला का मतलब हो जाएगा, आगला जो कुशन है, कुशन नमर 22, जो है, he will be getting blank, the train in 10 minutes, तो यह कुशन काफिगा, repeat हो चुका है, तो इसका जो right option, जो हो जाएगा, इन्टू हो जाएगा, यहाँ पे जो है, इन्टू का मतलब हो जाएगा, कि, जो है, किसी के अंदर, तो, वह दस minute में, जो है, train में चड़ जाएगा, तो, मतलब, 10 में, train में, चड़ जाएगा, तो, यह train है, तो, train के अंदर चड़ जाएगा, जब किसी चीज के अंदर जाना, और, motion में होना, तो, इस के लिए इन्टू का यूज करते हैं तो इसका जो है सी ओप्सन करेक्ट हो जाएगा वह दैस मिनट में ट्रेंड में चड़ जाएगा अगले जो कुछन आ कुछनों colours 23 जो है it is a house blank two stories तो stories का मतलब क्या होता है منجला तो यहापर जो है इसका जो korrekt हो जाएगा यह sentence के जो है earth के अनुसार जो है यहापर ऑफ ओडवलेf इसका korrekt हो जाएगा तो यहाँ पर sentence का जो मतलब जो निकल रहा है यह निकल रहा है यह दो मंजिला का एक घर है इस sentence का मतलब हो जाएगा तो यहाँ पर जो OWF आया है यहाँ पर sentence के मतलब के अनुसार यहाँ पर use किया गया है वह दो मंजिला का एक घर है यहाँ पे जो है sentence का मतलब हो जाएगा अगला जो question है question number 24 There is no hair blank जो है his head तो यहाँ पे जो है on his head तो यहाँ पे sentence के मतलब के अनुसार जो है on proposition का use किया गया है उसके सिर पर बाल नहीं है इस sentence का मतलब हो जाएगा अगला जो question है question number 25 जो है I take exception blank your remarks तो यहां पे आपको याद रखना है exception के बाद जो हमेशा beraber जो आता है यह टूörper प्रोजिशन आता है और exception का जो मतलब होता है एक होता है अपवाद प्र एक होता है बरोद या फिर आत्ती तो यह पे जो आत्ती और बिरोद के अकोड़िंधिया फिर्थopen a experiment और होता है बिरोध या आपत्ती तो यहां पे जो है आपत्ती और बिरोध के according यूज हुआ है तो इसको आप याद रखें और two proposition आता है हमेशा exception के बाद तो यह भी आप याद रखें यह fix proposition है तो इनको आप याद रखें अगला जो question है question number 26 जो है the work is done blank in haste तो यहां पे जो है work done in haste मैंने आपको बता दिया है तो यहां पे जो है इसका be option correct हो जाएगा in haste जो है एक phrase है जिसका मतलब होता है जल्दी से जल्दी में या फिर हडवड़ी में तो यहां पे जो है in haste का मतलब होता है जल्दी में या हडवड़ी में तो इस sentence का जो मतलब ह हो जाएगा काम जल्दवाजी में किया गयाता है इस sentence का मतलब हो गया है अगला जो कुछन है कुछ नमर 27 जो है तो सी शोर का मतलब क्या होता है तो यहाँ पे जो है हमेशा आपको जो है गो के बाद क्या प्रपोजिशन लगाया है अपने टू लगाया है तो गो का जो सेकंड फॉर्म है यह होता है वेंट तो यहाँ पे वेंट के बाद भी टू प्रपोजिशन आएगा तो इसका जो है इ जो train है वो 9 बज़े आई तो यहां पर 9 बज़े आई तो यहां पर जो है at 9 o'clock तो इसका जो है C option correct होजाएगा आगला जो question है question है 29 जो है he jumped blank the well to commit suicide तो यहां पर जो है jumped into the well होता है हमेशा तो इसका जो है into इसका correct हो जाएगा into क्यों होगा है जैसे ये well है मतलब कुआ है तो यहाँ पे जो है ये well है कुआ है तो जब कोई ऊपर से कूदेगा तो पहले तो वो motion में जाएगा motion के लिए to आता है और किसी के अंदर जाना तो मतलब in आता है तो दोनों का मिलाके जो है into इसका correct हो जाएगा किसी चीज़ के अंदर और motion में होना तो इसके लिए हमेशा into का use करते हैं जैसे किसी चीज़ के अंदर और motion में भी होना तो इसके लिए हमेशा into proposition का use करते हैं तो उसने जो है खुद कुसी करने के लिए कुए में छलांक लगा दी इस sentence का मतलब हो है ऊगला है कोशिंग नम нमट थैटी जो है इस फीडियो का लाष्ट विवर प्रिवेन्टिट ब्लेंग चून दा प्रीजनर फ्रिबेंटाइट के वाद हने सां जो है फृम पिर्फोजिसन आता है फ्रिबेंटेड फ्रोम होता है हमेसा यह आपको याद रखना है तो यहाँ पर जो इसका जो मतलब हो जाएगा जो है हमें कैदी को देखने से रोका गया इस sentence का मतलब हो जाएगा prevented के बाद prevent के बाद हमें साथ from proposition आता है तो यह आपको याद रखना है और यह question जो है he questioned the group blank are danger तो इसमें जो है आपको proposition जो है आप लोगों को choose करना है और आप लोगों को जो है इसका झाल सर कमेंट box में जरूब बताना है और प्लस आपको 30 में से आप लोगे तना score किये है यह भी आपको बताना है और इस question का answer भी आपको बताना है क्योंकि इस question को मैं पिछली वीडियो में करवा चुका हूँ तो आपने अगर पिछली वीडियो देखी है तो आप लोग इसका answer जरूर बता देंगे अगर आपने नहीं देखी है तो इसका जो है link आपको जो है वीडियो का description में आप लोग जितने ज़्यादा करेंगे उतना अच्छा रहेगा आप लोग के लिए तो चैनल पर जितनी भी वीडियो डली है आप लोग revision करते रहिएगा और आप लोग 30 में से कितना score किये हैं comment box में जरूर बताएं friends अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like and से रुकिया करें और इसका जो PDF है आपको टेलेग्राम की चैनल पर एक दो दिन बाद में प्रोबाइड कर बाद दूँगा वो आप लोग चिंता बिलकुल मत करिएगा अगर चैनल पर पहले आप विजिट किये हैं चैनल जरू सब्सक्राब करें मिलते हैं न्यू वीडियो में तब तक लिए जैहिन वन्दे मात्राम